बार बार पढ़ते हैं बीमार तो इस्तिमाल कीजिए ये पांच पत्ते हैं, हर रोकी हो जाएगी छुट्टी मौसमी बीमारियां हो या फिर लंबे समय से चला आ रहा कोई पुराना रोगा कई बार देखने में आता है कि कई बीमारियां लाई लाज सी हो जाती है ऐसा नहीं है कि उनका एलाज नहीं है लेकिन रोगी बार बार उनसे पीड़त होता है एलरजी हो सर्दी हो या फिर पेट से जुड़ी कोई समस्या कई बार इन बीमारियों का एलाज कई तरह की चिकितसा पद्धती में भी नहीं हो पाता ऐसे में रोगी तो परिशान होता ही है बलकि ये छोटी सी बीमारिया मानसे ग्रूप से फ्रस्टेशन भी हो जाता है लेकिन ऐसी ही मौसमी और कई तरह की बीमारियों में कुछ पत्ते बेहद लाबकारी होते हैं आईए जानते हैं किस तरह के पत्ते होते हैं ये और कैसे पहुंचाते हैं कई तरह की बीमारियों में राहत नीम, तुलसी, बबूल, बढ़ और बेर के पत्तों में कई और शदिये गोंड होते हैं ये पत्ते काई तरहा की बिमारियों में घरेलू नुस्खों के तौर पर इस्तिमाल होते हैं चर्म रोग से लेकर मंसूडों के समस्या और बालों के जरने की दिक्कत तक में ये पत्ते अंग्रेजी दवाओं से ज्यादा कारगर सावित होते हैं आए इन पांच पत्तों के और शदिये फायदे जानते हैं नीम का पत्ता बेहद लाबकारी होता है अगर आप सुबह खाली पेट नीम के 10-12 पत्तियों को पीश कर पीते हैं तो आपको कभी चर्म रोग नहीं होगा इसके आलावा नीम की पत्तियों को पानी में उबाल कर सिर्ध होने से बाल जड़ने की समस्या भी खत्म हो जाएगी जुओं की समस्या में भी नीम के पत्ते फायदे मंद होते हैं तुल्सी के पत्ते की चाय पीने से सर्दी खासी में आराम मिलता है अगर आप रोज सुबह तुल्सी के पत्ते की चाय पीते हैं या फिर नियमित और पर तुल्सी के पत्ते खाते हैं तो आपको कई तरह की बिमारियों से चुटकारा मिलता है नीम और तुल्सी की ही तरह बबूल की पत्तियां भी बेहत लाबकारी होती हैं बबूल की पतियों को पानी में उबाल कर कुला करने से डात्व मसूडे मजबूत होते हैं नीम की ही तरह बेर की पतियां भी बाल जढने की समस्या से निजात दिलाती हैं बेर की पत्तियों वा नीम की पत्तियों को बारीक पीस कर नीमभू का रुपय मिलाकर बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं और बाल जढने की समस्या भी दूर होती है